प्रदेश में हुई हिंसा स्याहत होकर इस्तिपा दिया राश्च्पती रामनात को भीन को भेजा इस्तिपा पुलिस प्रस्रिक्षन निदेशाले में तैनात हैं बीपी अशुक बीजीपी और राजपाल को भी भेजा इस्तिपा आज की हिंसा स्याहत होकर इस्तिपा तो आपको बता दें कि बीपी आशोक जो की एसपी पद पर तैनाथ हैं उन्होंने इस्तिफा दे दिया है सीवा तिबारी जुर्गेंस पर कमासा शिवा क्या जानकारी मिल लई है तो इन्होंने एक बाकादे चिठी लिखी है और चिठी में इन्होंने ये कहा है कि जो अधिकार है उसका हननो रहा है और जिस तरीके से कारवाई की जा रही है वो ठीक नहीं है और इसके लिए इनके मैं संवेदना बेक्त करता हूँ और इसलिए मैं इस गटना से आहात हूँ और इसलिए मैं इस्तिफा दे रहा हूँ तो ये उन्होंने एक चिठी मी लिखी है जो कि रास्पदी को भी चिठी लिखी है मुखे बंतरी को भी चिट्टी लिखी गई है मुखे सच्चु को भी चिट्टी लिखी है और उसके साथ ही अपना इस्तीफा दे लिया है जे लेकिन क्या है इस्तीफा देने के बाद इस्तीफा को सुखार कर लिया गया है देखे अभी इस तीफा स्विकार करने की जानकादी निकल कर सामने नहीं आई है दरसल बात यह है कि एक आईपियस अधिकारी एक पुलिस विवाग के जिम्मेदार पर पर पैनात अधिकारी से सबसे पहले इस बात तो यह थी कि इस तरह की उमीद नहीं की जा रही थी कि ऐसी गटनाओं को लेकर ऐसे प्रोटेस्ट को लेकर या किसी विशेश जाती के प्रोटेस्ट को लेकर वो इतना ज़्यादा समयदद शील हो सकता है या फिर उसको लेकर इस तरीके से उसके भावनाय जूर सकती है क्योंकि जो पुलिस का पद है वो बिसिकली एक कानून से जूरा हुआ पद है और लाइन ओर्डर की प्रक्रिया में शामिल पद है तो उनको बजाए किसी तरह के कारवाई के किसी तरीके के अपने जो एक अपनी ड्यूटी के निर्वान के इस तरीके से भावनात्मक लगाओ करता ही ठीक नहीं था इसके लिए पूरा जो पूरी प्रदेश में आज लाइन ओर्डर को लेकर जो वहाँ पर दिक्कत रही इस बात से वो आहाथ है या फिर प्रदर्शन को लेकर आहाथ है उनकी एक लाइन ये भी थी उनके तबाम पॉइंट में बीपी अशोक के कि ये जो हुआ है दलितों के अधिकार का हनन हुआ है तो ये यहाँ पर सीधे सीधे प्रदर्शन काजियों के प्रदिशान भूती और दूसरी गतना जिस तरीके से प्रदर्शन हुआ और कई जगे पर हिंसक प्रदर्शन होने की वज़े से फूलिस को कारवाई करनी पड़ी कई जगे लाखी चार्ज हुआ कई जगे आसुबेस की बोले छोनने पड़े कई जगे फूलिस को फाइरिंग भी करनी पड़ी तो इस तरीके के जो फूरे पूरा घटना करम हुआ है पूरे घटना करम को उन्होंने जिम्मिजार बनाते हुए उन्होंने अपने पत से सिफादे दिया है चलिए बहुत बहुत शुक्रिया